नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Roshan sah study point पे। और आज की इस वीडियो में हम 12th class history का दूसरे चैप्टर का 20 MCQ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। और सारे क्वेश्चन मैं एनसीईआरटी से ही लिया हूं, एनसीईआरटी के बाहर से कुछ नहीं लिया। इस चैप्टर के MCQ को हम दो पार्ट में करने वाले हैं। आज फर्स्ट पार्ट की वीडियो बना रहा हूं जिसमें 20 क्वेश्चन होंगे और सेकंड पार्ट की वीडियो आएगा उसमें भी 20 क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अभी तक आप लोगों ने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे चैनल पर आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, समय को बर्बाद ना करते हुए सीधा हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब इसमें 20 क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन में से लगभग 15 क्वेश्चन के आंसर मैं खुद बताऊंगा आप लोगों को, बाकी 5 क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को खुद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, सबसे प्राचीन अभिलेख निम्न भाषा में लिखे जाते थे। इसमें हमें बताना है कि जो सबसे आरंभिक अभिलेख है, जो सबसे प्राचीन अभिलेख मिले वो किस भाषा में लिखे गए थे। ऑप्शन दिया गया है हमारे पास, ऑप्शन है संस्कृत, हिंदी, तमिल या फिर प्राकृत। तो गाइस इसका जो सही उत्तर है वो है प्राकृत। प्राकृत भाषा में ही सबसे आरंभिक अभिलेख लिखे गए थे। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का सर्वप्रथम अर्थ किसने निकाला था? ठीक है, तो ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का अर्थ किसके द्वारा निकाला गया था ये बताना है। इसमें हमें ऑप्शन ए, ऑप्शन ए दिया गया है कनिंघम, ऑप्शन बी दिया गया है जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन सी दिया गया है जॉन मार्शल और ऑप्शन डी दिया गया है व्हीलर। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का अर्थ निकाला था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, मगध की आरंभिक राजधानी कौन सी थी? ऑप्शन ए है पटना, ऑप्शन बी है पाटलिपुत्र, ऑप्शन सी है राजगाह और ऑप्शन डी है गहपति। तो गाइस इसमें हमें बताना है कि मगध की आरंभिक राजधानी मतलब शुरू में वो कौन सी राजधानी थी। तो गाइस इसमें जो राजगाह जो ऑप्शन दिया गया है वो सही आंसर है, क्योंकि मगध की जो आरंभिक राजधानी थी वो राजगाह थी। उसके बाद चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में राजधानी को बदल के पाटलिपुत्र ले जाया गया था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक यूनानी राजदूत था। मतलब इसमें हमें बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन सा यूनानी राजदूत आया था। ऑप्शन ए है चाणक्य, ऑप्शन बी है कौटिल्य, ऑप्शन सी है रुद्रदामन और ऑप्शन डी है मैगस्थनीज। तो देखिए दोस्तों इसका जो ऑप्शन डी है मैगस्थनीज वो सही उत्तर है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मैगस्थनीज नाम का एक यूनानी राजदूत आया था। गाइस क्वेश्चन नंबर पांच दिया गया है, मौर्य साम्राज्य की राजधानी डैश थी। इसमें आपको मौर्य साम्राज्य की राजधानी बताना है। ऑप्शन ए है पाटलिपुत्र, ऑप्शन बी है तक्षशिला, ऑप्शन सी है उज्जैनी और ऑप्शन डी है स्वर्णगिरी। गाइस इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छह है, निम्न में से कौन सा प्रदेश अपनी सोने की खदान के कारण उपयोगी था? इसमें हमें बताना है कि कौन सा ऐसा प्रदेश था जहां पे सोने की खदानें बहुत ज्यादा मात्रा में पाई जाती थी। तो ऑप्शन ए है तक्षशिला, ऑप्शन बी है स्वर्णगिरी, ऑप्शन सी है तोसली और ऑप्शन डी है उज्जैनी। तो गाइस इसका सही उत्तर है स्वर्णगिरी। स्वर्णगिरी जो कर्नाटक में स्थित है और ये सोने की खदानों के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी था।
क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, अर्थशास्त्र का लेखक कौन था? अर्थशास्त्र एक पुस्तक है जिसका लेखक कौन है वो हमें बताना है इस क्वेश्चन में। ऑप्शन ए है चाणक्य अथवा कौटिल्य, ऑप्शन बी है मैक्स्थनीज, ऑप्शन सी है विशाखदत्त, ऑप्शन डी है हरिसेन। गाइस अर्थशास्त्र का जो लेखक था वो चाणक्य अथवा कौटिल्य, चाणक्य या फिर कौटिल्य, हम दो नामों से इनको जानते हैं, तो ये अर्थशास्त्र के लेखक थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, धम्म का संदेश निम्न में से किसने दिया था? मतलब जो ऑप्शन नीचे दिया गया उसमें से किसने धम्म का प्रचार या धम्म का संदेश दिया था? ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त मौर्य ने, ऑप्शन बी है चाणक्य ने, ऑप्शन सी है प्रभावती गुप्त ने, ऑप्शन डी है अशोक ने। गाइस धम्म का जो संदेश दिया था वो अशोक ने दिया था, ठीक है, तो इसका ऑप्शन डी सही उत्तर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, धम्म महामात्र नामक विशेष अधिकारियों की नियुक्ति किसने की थी? ठीक है, तो इसमें हमें बताना है कि जो धम्म महामात्र एक विशेष अधिकारी होते थे जो क्या करते थे, धम्म का प्रचार किया करते थे, ठीक है, तो इन अधिकारियों की नियुक्ति किसने की है ये हमें बताना है इस क्वेश्चन में। ऑप्शन ए दिया गया है बिंदुसार ने, ऑप्शन बी दिया गया है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है अशोक ने, ऑप्शन डी पांड्य सरदारों ने। गाइस इसका भी जो सही उत्तर है वो है अशोक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन था? ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति जो है वो इलाहाबाद में है, ठीक है, और इसका लेखक कौन है ये हमें बताना है। तो ऑप्शन ए है कौटिल्य, ऑप्शन बी है मैक्सथनीज, ऑप्शन सी है कालिदास और ऑप्शन डी है हरिसेन। गाइस इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हरिसेन किस शासक का राजकवि था? ठीक है, ऑप्शन ए दिया गया है समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी है अशोक, ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त मौर्य। तो जो हरिसेन था उसने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी, जिसको हम इलाहाबाद स्तंभ के नाम से भी जानते हैं, और हरिसेन जो थे वो समुद्रगुप्त के राजकवि थे। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत का सबसे प्रसिद्ध विधि ग्रंथ कौन सा है? विधि ग्रंथ यानी कि जिसमें नियम कानून समाज के लिए बनाए जाते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन ए है महाभारत, ऑप्शन बी है मनुस्मृति, ऑप्शन सी है ऋग्वेद और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए प्राचीन भारत का जो सबसे प्रसिद्ध विधि ग्रंथ था वो मनुस्मृति था, यानी कि ऑप्शन बी इसमें सही उत्तर है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं तेरहवां क्वेश्चन। तेरहवां क्वेश्चन है, संगम साहित्य की भाषा क्या है? संगम साहित्य जो है दक्षिण भारत का एक साहित्य है, ठीक है, और ये किस भाषा में लिखी जाती थी? तो इसमें हमें बताना है। ऑप्शन ए दिया गया है तमिल, ऑप्शन बी है संस्कृत, ऑप्शन सी है प्राकृत और ऑप्शन डी है मलयालम। तो जो संगम साहित्य जो ग्रंथ लिखे गए थे वो तमिल भाषा में लिखे गए थे, ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उपज बढ़ाने का निम्न तरीका अपनाया गया था। मतलब उपज बढ़ाने के लिए छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान कौन कौन से तरीके अपनाए गए थे उसकी हमें इसमें बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है लोहे के फाल वाले हलों का प्रयोग, ऑप्शन बी है धान की रोपाई, ऑप्शन सी है सिंचाई साधनों का विस्तार और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो गाइस यहाँ पे जो तीनों ऑप्शन दिए गए वो सभी सही है, यानी कि ऑप्शन डी उपरोक्त सभी यहाँ पे सही उत्तर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्रभावती गुप्त निम्न में से किसकी पुत्री थी? ठीक है, तो प्रभावती गुप्त किसकी पुत्री थी ये बताना है। ऑप्शन ए है समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त मौर्य और ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त प्रथम। ठीक है, तो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, आरंभिक भारत में व्यापारियों के संघ को क्या कहा जाता था? ठीक है, तो यहाँ पे हमें बताना है कि जो व्यापारियों के जो संघ थे उनको क्या कहा जाता था। ऑप्शन ए दिया गया है गण, ऑप्शन बी है अनिमयी, ऑप्शन सी है श्रेणी, ऑप्शन डी है अलवार। तो आरंभिक भारत में व्यापारियों के संघ को श्रेणी कहा जाता था, यानी कि ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है मुद्रा शास्त्र, ऑप्शन बी है मुद्रा राक्षस, ऑप्शन सी है मुद्रण, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो देखिए सिक्कों के अध्ययन को हम मुद्रा शास्त्र कहते हैं। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन ए सही उत्तर है। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, जेम्स प्रिंसेप ने अशोकाकालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला? ठीक है, ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला गया था ये बताना है इस क्वेश्चन में हमें। ऑप्शन ए है अठारह सौ अड़तीस ईस्वी, ऑप्शन बी है अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी, ऑप्शन सी है अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी और ऑप्शन डी है अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सम्राट अशोक द्वारा अपनाई गई एक उपाधि का नाम बताइए। ठीक है, मतलब सम्राट अशोक ने कौन सी उपाधि अपनाई थी? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए है धम्म महामात्र, ऑप्शन बी है महाराजा धीराज, ऑप्शन सी है देवनाप्रिय या फिर ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। गाइस इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीसवां क्वेश्चन है, आधुनिक भारतीय भाषाओं में प्रयुक्त लगभग सभी लिपियों का मूल क्या है? मतलब आधुनिक भारत में जितनी भी लिपियां है ना, उन सभी लिपि का मूल क्या है, मतलब जड़ कहाँ है, कहाँ से वो सारी लिपियां उत्पन्न हुई है, कौन सी लिपि से उत्पन्न हुई है। ठीक है, ये बताना है इस क्वेश्चन में हमें। तो ऑप्शन ए है खरोष्ठी लिपि, ऑप्शन बी है ब्राह्मी लिपि, ऑप्शन सी है रोमन लिपि और ऑप्शन डी है देवनागरी लिपि। गाइस इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है ब्राह्मी लिपि। जितने भी हमारे देश में जितनी भी भाषाएं है सबका मूल क्या है, ब्राह्मी लिपि है, ब्राह्मी लिपि से ही बने हैं। ठीक है, तो गाइस मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो में जितने भी क्वेश्चन बताए गए हैं आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा जो पांच क्वेश्चन का आंसर मैंने आप लोगों से कमेंट बॉक्स में मांगा है उसका भी आंसर आप लोग बताइए और उसके बाद मैं खुद रिप्लाई देके उसका सही उत्तर आप लोगों को बता दूंगा। बाकी इस चैप्टर पे एक और एमसीक्यू क्वेश्चन बनाऊंगा जिसमें से कुल मिला के बीस क्वेश्चन होंगे और बीस बीस यानी कि चालीस एमसीक्यू क्वेश्चन इस चैप्टर के हम कर लेंगे। ठीक है, तो इसके अलावा और भी बहुत सारी वीडियोस मैं तेज गति से डाल रहा हूँ, पोल साइंस की वीडियोस भी डालूंगा। तो आप लोगों ने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।